हेलो एवरीवन, मैं हूं गुरमीत और Cook with Gurmeet में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूं स्ट्रीट स्टाइल सोया कीमा की रेसिपी। इसे आप वेज कीमा भी कह सकते हैं। इसे बनाना जितना आसान है ना, इसका टेस्ट उतना ही अमेजिंग होता है। तो क्यों ना स्ट्रीट वाली रेसिपी हम घर पर ही बनाएं, वो भी हेल्दी और हाइजेनिक तरीके से। तो चलिए इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक पैन में पानी गर्म करेंगे और उसमें डाल देंगे ये हमारे Soya chunks. आप Soya chunks भी ले सकते हैं, आप सोया ग्रेनुअल्स भी ले सकते हैं, जो सोया चूरी आती है ना वो भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे टोटल 200 ग्राम मैंने Soya chunks लिए हैं और इन्हें हम पानी में बॉईल कर लेंगे। तो टोटल 5 से 7 मिनट लगेंगे इन्हें बॉईल करने में। और जैसे ही ये बॉईल हो जाते हैं, इनका पानी हम निकाल देंगे। हमें Soya chunks में बिल्कुल भी पानी नहीं चाहिए और अभी ये गर्म है, तो ऐसा करेंगे, पहले एक बार ठंडे पानी से इसे धो लेंगे और फिर अच्छी तरह से निचोड़ के इनका सारा पानी हम निकाल देंगे। तो सारे ही Soya chunks का पानी अच्छी तरह से निकाल देंगे। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ ये अच्छे से ग्राइंड नहीं हो पाएंगे। तो अब लेंगे ग्राइंडिंग जार और उसमें डाल देंगे हम ये सारे Soya chunks. हमें इसका पेस्ट नहीं बनाना है, हम इसे दरदरा सा ही पीसेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब लेते हैं एक पैन, पैन में डालेंगे हम 4 बड़े चम्मच तेल और उसमें डाल देंगे एक तेज पत्ता, 4-5 लौंग, 4-5 काली मिर्च और एक बड़ी इलायची। इसके साथ ही हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। और अब लेंगे हम बारीक कटे हुए प्याज। यहाँ पर 3 मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने एक बारीक कट कर कर ले लिया है। और अब इन्हें सौटे करेंगे, लगभग 2 से 3 मिनट इन्हें सौटे करेंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए। और उसके बाद हम डाल देंगे 1 चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट। और लहसुन अदरक का पेस्ट का जब तक कच्चापन ना हटे जब तक हम इसे सौटे करेंगे। उसके बाद डाल देंगे हम एक हरी मिर्च। तो हर चीज़ में लाल मिर्च अच्छी नहीं होती है, तो आप उसको बैलेंस करने के लिए हरी मिर्च भी यूज़ करें। साथ ही हम ऐड कर देंगे इसमें Tomato puree. यहाँ पे 3 टमाटर को मैंने पीस कर उसकी प्यूरी रेडी कर ली है और इसमें हम ऐड कर देंगे। और टमाटर ऐड करते से ही इसमें डाल देंगे हम 1 चम्मच नमक। नमक को करेंगे मिक्स और अब पैन को हम कवर कर देंगे और कवर करके 3 से 4 मिनट तक हम इसे पकाएंगे। और 3 से 4 मिनट के बाद ये जो हमारे प्याज और टमाटर हैं ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम मसाले। तो आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और लगभग 2 चम्मच मैंने इसमें लिया है धनिया पाउडर। तो इन सब मसालों को भी हम इसमें मिक्स कर देंगे।
तो सब्जियों में मसालों का जो भूनना होता है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मसाले जितने अच्छे से भूनेंगे उतना ही अच्छा टेस्ट सब्जियों में आएगा। तो अब हम इसे कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए वापस इन्हें पकाएंगे ताकि सारे मसाले अच्छी तरह से भुन जाएं। और यहाँ मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। और अब हमें इसमें ऐड करना है दही। और दही ऐड करने के पहले मैं हमेशा गैस को बंद कर देती हूँ, मसालों को थोड़ा ठंडा होने देंगे और उसके बाद हम ऐड करेंगे यहाँ पे लगभग आधी कटोरी दही। इससे क्या होता है ना, अगर हम गैस बंद कर देते हैं तो दही फटने का डर बिल्कुल भी नहीं होता है। तो हमेशा मसालों में जब भी दही ऐड करें, गैस बंद कर दें और फिर दही ऐड करें। और दही मिक्स करने के बाद हम वापस गैस ऑन कर लेंगे और इसे कवर करके फिर दो मिनट के लिए पकाएंगे जब तक कि मसाले तेल रिलीज़ ना कर दें। इन मसालों ने तेल अच्छे से रिलीज़ कर दिया है, ये पूरी तरह से पक चुके हैं। और इस स्टेज पे डाल देंगे हम ये Soya chunks जिसे हमने बॉईल करके पीस लिया था। अभी जो Soya chunks है इसमें मसालों का टेस्ट आना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो थोड़ी देर हम इसे मसालों के साथ ही पकने देंगे। तो मसालों में अच्छे से मिक्स करके हम इसे कवर कर देंगे और कवर करके हम पाँच से सात मिनट के लिए इसे ऐसे ही पकने देंगे। तो पाँच से सात मिनट के बाद जब Soya chunks में मसालों का टेस्ट आ जाए तो अब इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, इसे मिक्स करेंगे और फिर थोड़ा सा पानी इसमें हम और डाल देते हैं। तो टोटल आधा ग्लास पानी यहाँ पर हमने इसमें ऐड किया है। मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब फाइनली इसमें डालेंगे हम थोड़ी सी Kasuri methi और एक चम्मच Butter. तो जो Butter और मे Kasuri methi का कॉम्बिनेशन है ना, ये बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है और इसकी खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। तो फाइनली हम सिर्फ दो मिनट के लिए इसे और कवर करते हैं और ये हमारी soya keema रेडी है। इस पर डाल देंगे हम थोड़ा सा हरा धनिया और एक चम्मच Garam masala. तो अगर आप हेल्दी रेसिपी चाहते हैं तो ये हमारी सोया वेज कीमा रेडी है। इसे आप ऐसे ही खाइए, आप इसे पाव, रोटी या पराठे के साथ खा सकते हैं। बट अगर आपको स्ट्रीट स्टाइल बनाना है तो आप ये वाला Tadka उसमें ज़रूर लगाइए। तो इसके लिए हमने बारीक कटा हुआ लहसुन, पतला लंबा कटा हुआ अदरक और ली है कश्मीरी लाल मिर्च। तो इस तड़के में हम ये डाल देंगे। ये मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, इससे बस कलर आएगा इसका। और हमारी जो वेज कीमा है ये बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल लगेगी। और इसे हम हमारे वेज कीमा के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। और ये देखिए Tadka लगाते से ही इसका कलर बिल्कुल चेंज हो चुका है।
तो फाइनली हमारा street style veg soya keema ready है। रेसिपी पसंद आए ना तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए और देखते रहिए Cook with Gurmeet. और मैं इसी तरह से बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ आपके लिए लेके आती रहूँगी।